नमस्कार, मैं हूँ मनीष कुमार और आप देख रहे हैं AAPKI AAWAZ न्यूज़। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता श्री आदित्य पासवान। आदित्य पासवान जी, आज हम आपसे ये जानना चाहेंगे, अभी ये जो कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, सबसे पहले तो ये बताइए कि इसका मुख्य मकसद क्या है और इसको अपार जनसमर्थन मिल रहा है, इसको लेकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
जी, आपका बहुत धन्यवाद। देखिए, भारत जोड़ो यात्रा करने का जो उद्देश्य है वो भारत को जिस तरह से तोड़ा जा रहा है राजनीति करने के लिए, सत्ता में रह, बने रहने के लिए, उसको वापस फिर से एक सूत्र में पिरोने के लिए भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत कांग्रेस द्वारा की गई है। आज जो देश में जो स्थिति बनी हुई है, धर्म के नाम पर धार्मिक उन्माद फैला करके सत्ता में बने रहने का, छद्म राष्ट्रवाद के नाम पर लोगों को भ्रमित करके सत्ता में बने रहने का, उसको वापस से ठीक करने के लिए कांग्रेस ने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की है। कांग्रेस ने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की है क्योंकि आज देश की जो संस्थाएँ हैं, जो मुख्य संस्थाएँ हैं, उसको बहुत ही औने पौने दामों पर भारतीय जनता पार्टी अपने व्यापारी मित्रों को बेच दे रही है। उसको बचाने के लिए हम लोगों ने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की है। समाज को, सोसाइटी को फिर से वापस एक लाने के लिए, एक एक सूत्र में पिरोने के लिए हमने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की है। देखिए, ये हम लोग पिछले आठ वर्षों में लगातार बोलते रहे हैं इस चीज़ के बारे में कि जितनी भी जो संस्थाएँ हैं इसको बहुत ही कम कीमत पे भारतीय जनता पार्टी अपने मित्रों को, मित्र व्यापारी मित्रों को बेच रही है। तो इसके बारे में भ्रम फैलाया जाता है कि कांग्रेस झूठ बोल रही है। तो उस कड़ी में मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूँ। पवन हंस कंपनी जो है वो उसमें सरकार का 51 परसेंट का शेयर है और ओएनजीसी के 49 परसेंट है। और इसकी एसेट्स जो है, जो मैं बोल रहा हूँ उसको फैक्ट चेक लोग कर सकते हैं। उसकी एसेट्स जो है 1327 करोड़ की एसेट्स उसकी है और उसने पिछले साल मात्र अट्ठारह पॉइंट तिरपन करोड़ का लॉस किया, ठीक है। और उसको सरकार ने बेच दिया एक ऐसी कंपनी जो मात्र छः महीने पुरानी थी, स्टार नाइन मोबिलिटी के नाम से, उसको 211 करोड़ में बेच दिया, जबकि उसकी एसेट्स जो रनिंग एसेट्स है, जिसको एक साल नहीं बेच के कम से कम 509 करोड़ रुपए को कैश रेज किया जा सकता है, उसको 211 करोड़ में बेच दिया गया। और किसको बेचा गया? जो मात्र एक छः महीने पुरानी कंपनी थी उसको बेचा गया। उसके तीन तीन पार्टनर्स हैं उस कंपनी में, तीन कंपनियों को मिला के एक कंपनी उसकी बनी है जो है महाराजा एविएशन, बिग चार्टर और एल्मस इन्वेस्टमेंट जो है। एल्मस इन्वेस्टमेंट्स का रजिस्ट्रेशन जो है वो केमन आइलैंड्स में है, जिसको टैक्स हेवन के नाम से जाना जाता है। जो टैक्स की चोरी करते हैं, जो दो नंबर का पैसा रखते हैं, वो केमन आइलैंड से पैसा रखते हैं। और ये कंपनी वहीं पर रजिस्टर्ड है। और इसने क्या किया, वेस्ट बंगाल में एक कंपनी इंसॉल्वेंट हो गई थी, उसको उसने करीबन 500 करोड़ में उनको खरीदना था, जिसकी पेमेंट वो नहीं कर पाए। उसकी पेमेंट उन्होंने वो जब नहीं कर पाए, जो एल्मस इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो एनसीएलटी ने उस पर रोक लगा दिया। एनसीएलटी पे रोक जब लगा तो काफ़ी हंगामा हुआ, तो केंद्र सरकार को तब लगा कि बात खुल जाएगी, तब उन्होंने जाके पवन हंस पे की सेल पर रोक लगाया। तो इस तरह की जो औने पौने जो कीमत में जो बेची जा रही है सरकारी संस्थाएँ, ये लगातार पिछले आठ वर्षों में हो रही है। तो इसको रोकने की ज़रूरत है। ये रुकेगा, संस्थाएँ वापस सरकार के पास आएँगी। देखो, जो बिक गया उसको तो वापस लाना मुश्किल है, लेकिन जो भारत एक समुद्र है और हमने एक से एक संस्थाएँ भारत में बनाई, पिछले पिछले बहत्तर वर्षों में बहुत सारी संस्थाओं को बनाया गया, और वो किसका है? वो टैक्स के पैसे का है, पब्लिक का है, हमारा है, आपका है। और उसको अपने जो ये व्यापारी सरकार अपने व्यापारी मित्रों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए उसको औने पौने कीमत पे बेच रही है। इसको रोकने के लिए, इसको बचाने के लिए, जो देश में उन्माद फैल रहा है, जो सोसाइटी अलग हो रहा है, उसको बचाने के लिए भारत जोड़ो यात्रा की यात्रा की हमने शुरुआत की है। और आप देखिए, जब कन्याकुमारी से आगे बढ़े हैं, अभी केरल में हैं, क्या जन समर्थन मिल रहा है लोगों का। भारत जोड़ो जब करने की बात होती है तो देशभक्ति की बात भाजपा करती है, तो आए भाजपा हमारे साथ में भारत जोड़ो यात्रा में, उनको तो साथ आना चाहिए ना। जब आप देशभक्ति की बात कर रहे हैं तो आप हमारे साथ आएं, हम भारत जोड़ने की बात कर रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी क्या कहेगी जब देश की सर्वोच्च न्यायालय ने कल कहा कि देश में हेट स्पीच के कारण सोसाइटी खराब हो रहा है, क्या सर्वोच्च न्यायालय यहाँ पे दोषी है? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की तो आदत है ना कि उनके खिलाफ जो भी बोलता है वो देशद्रोही होता है, तो वो सर्वोच्च न्यायालय को क्या संज्ञा देंगे? मैं भारतीय जनता पार्टी के अपने मित्रों से ये पूछना चाहूँगा कि अब वो सर्वोच्च न्यायालय को किस संज्ञा, क्या संज्ञा देंगे? तो भारत जोड़ो यात्रा इसलिए हमने शुरू, इसलिए शुरू की है कि हम देश को बचा सकें। और आप देखिए कि जहाँ भी, जहाँ से भारत जोड़ो यात्रा निकल रही है, हमें अपार जन समर्थन और प्रेम मिल रहा है और हमें पूर्ण विश्वास है कि देश फिर से वापस एक सूत्र में आ जाएगा।